Guys देखो, आपने ना हमेशा से पूछा है WhatsInMyBag, तो आज मैंने क्या किया, मैं अपना ये bag लेके आ गया और इसमें जो भी है आपको सब बताने वाला हूं that what I carry in my bag. तो वीडियो देखते रहो, लाइक शेयर करते रहो और गेस करते रहो नीचे कमेंट करते हुए कि आपको क्या लगता है इस bag में क्या क्या आइटम निकलने वाला है। और हम चेक करते हैं कि आखिर देखो, मेरी तो इसमें प्रैक्टिस हो गई है, मेरी सारी चीजें अपनी अपनी जगह पे एकदम सेट हैं। आपको बताऊंगा सबका यूज, मैं क्या करता हूँ, कब कैसे कैसे यूज करता हूं, एवरीथिंग। तो आपको मजा आएगा देख के। Let's see WhatsInMyBag. <laughs> Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले bag के ही साथ कि ये bag कौन सा है। तो ये bag मैं पिछले ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से एक दो साल हो गए अब तो इसको यूज़ करते करते, और काफ़ी अच्छा है bag चल रहा है मेरे लिए, काफ़ी अच्छा फंक्शनल भी है पूरी तरीके से bag. ये है तुमी का अल्फा ब्रावो नेविगेशन वाला ये Backpack था और मैंने इसको लिया और क्वालिटी इनफैक्ट बहुत अच्छी है। और मज़े की बात की जो bag है ना, पहली बात तो पीछे की तरफ यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो इसमें पैडिंग काफ़ी अच्छी है अगर ऐसे कंधे पे टांगना हो, बट मैं नॉर्मली कंधे पे टांग के इसको यूज़ नहीं करता because मैं साथ में एक छोटा जो होता है ना कैबिन bag स्ट्रॉलर वाला, मैं वो यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे ये पास थ्रू हो जाता है और बड़े आराम से मैं अपने bag के ऊपर इसको अटैच कर लेता हूँ, तो ट्रैवलिंग बिकम्स ईजी। अब अगर हम बात करते हैं कि आखिर bag के अंदर क्या है, तो हम शुरुआत करते हैं एक एक चीज़ से। सबसे पहले इस पॉकेट में क्या है, इस पॉकेट में है मेरा वॉलेट। जी हाँ, मैं आज भी ओल्ड स्कूल हूँ, कुछ मामलों में फिजिकल डॉक्यूमेंट्स या थोड़ा बहुत फिजिकल कैश भी कैरी करता हूँ अपने साथ because काम पड़ जाता है। तो ये है मेरा वॉलेट और इस जेब में नहीं कुछ भी नहीं है, दो चार सिक्के पड़े हैं जो मैं अभी कहीं रिसेंटली गया हूँ तो जी हाँ थोड़े बहुत <laughs> सिक्के हैं। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है because यहाँ पे ना मैं अपनी कीज़ अटैच कर सकता हूँ, ऑल्दो मेरे पास में कीज़ होती नहीं है, बट अगर चाहूँ तो आप अटैच करके जिप में सीधा रख सकते हो। It's a nice feature. फिर ये वाले जिप खोलते हैं, इस जिप में क्या है मेरे पास। अच्छा, एक और अच्छी बात जो तुमी बैग्स की होती है वो ये कि हर एक bag के साथ में ना एक आपको ऐसा इसका नंबर मिलता है, मतलब ये काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन है। तो अगर कोई इस नंबर पे कॉल करेगा जो इसमें नंबर दिया हुआ है, तो ये कोड से इनको पता है कि ये bag मेरा है, मतलब इनके अकाउंट में जो है वो रजिस्टर्ड है। तो ये bag खोने पे चांसेस हैं कि आपको क्या पता आपका bag इस तरीके से वापस मिल जाए। तो वैसे मेरे पास में और भी तरीके हैं अपना bag वापस लेने के। मैंने इनफैक्ट इसके अंदर भी अपना नाम, पता, फ़ोन नंबर वगैरह सब लिखा हुआ है। बट एनीवे, यहाँ पे और क्या है मेरे पास में, तो एक ये यूएसबी केबल है, पुरानी वाली केबल है यूएसबी ए टू सी। और ये क्यों यूज़ करता हूँ, because ये बाहर इसलिए रखता हूँ कि काफ़ी जगहों पे जब चार्ज करना होता है ना आपको ऑन the go कुछ, तो अक्सर आपको यूएसबी सी पोर्ट नहीं मिलता। तो इधर सी है बट इधर ए है जो लगभग सब जगह आपको मिल जाता है। तो ये एक केबल है। और क्या है जी, और है ये ताश की गड्डी। <laughs> जी हाँ, जस्ट फॉर फन समटाइम्स अगर you know cards वगैरह खेलने हैं तो ठीक है, इट्स, और फिर ये तो होना ही था, आपको पता ही है। तो this is a fun thing.
लॉन्ग फ्लाइट्स में कभी जा रहे हो, कभी ऐसे ही हो तो जस्ट फॉर सम फन। और मैं नॉर्मली तो खेलता भी नहीं हूँ, बट ऐसी है मेरे bag में। फिर मेरे पास में क्या है, ये cleaning cloth, just microfibre cloth to clean some of the gadgets. और इस जेब में मेरे पास में है ये, दिस इज़ पेन। और ये कोई ऐसा वैसा पेन नहीं है गाइज, ये है एप्पल का पेन। जी हाँ, आप यहाँ पे देखो, ये एप्पल का पेन है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और ये ऐसे ओपन हो गया और ऐसे क्लोज हो गया, बहुत अच्छा फील होता है। और ये पेन इसलिए चाहिए मुझे कि मोस्टली कभी अगर जा रहा हूँ, travel कर रहा हूँ, तो इमिग्रेशन वगैरह के कुछ फॉर्म्स वगैरह भरने होते हैं बहुत बार, या कोई कुछ भी अगर है तो पेन होना चाहिए भैया, पेन नहीं मांगना चाहिए। कोई मांगे उसको दे दो, खुद मत मांगो। तो दैट्स इट। और इसमें वैसे ही मेरे पास में ऑप्शंस हैं कुछ और कार्ड्स वगैरह रखने के, कुछ और यहाँ पे पॉकेट्स वगैरह हैं, बट मैं इसमें इतना कुछ कैरी नहीं कर रहा हूँ। ओके जी, अब खोलते हैं ये वाले जिप। तो ये जिप अगर हमने खोली, इसके अंदर क्या निकलता है, इसके अंदर आई हैव गॉट मिंट, मेरे पास में है ये एप्पल एयरपॉड्स प्रो, ये मैट ब्लैक वाले कस्टम एयरपॉड्स हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अभी भी, और मैं इनको यूज़ करता हूँ फर्स्ट क्लास बिना किसी प्रॉब्लम के। Then I have got lip balm, और नीचे इधर, ओ ये मस्त चीज़ है भैया, हमारे पास में है ये, देखने में कुछ और लग सकता है बट ये सिर्फ ईयरफोन्स को रखने के लिए है। और इसके अंदर मेरे पास में दो चीज़ें हैं, एक तो है ये सेनहाइजर के ये ईयरफोन्स हैं, और ये बहुत हाई क्वालिटी के प्रोफेशनल ईयरफोन्स हैं, और मैं इनको किसी एक स्पेसिफिक डिवाइस के साथ यूज़ करता हूँ, आपको बताऊंगा, बट बहुत अच्छे हैं, मेमोरी फोम के साथ में आते हैं, और जो साउंड क्वालिटी है मतलब इन इन ईयर ईयरफोन्स की 100 प्रो है ये, तो बहुत अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है म्यूज़िक के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक तो ये है, और मेरे पास में क्या है इधर एक और इंटरेस्टिंग आइटम है, और ये है एयर फ्लाई प्रो। फ्लाइट में अगर आप travel कर रहे हो और आपको अगर अपने ईयरफोन्स को यूज़ करना है ना फ्लाइट में, उसके लिए ये डिवाइस है भैया, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। होता क्या है ना, ये एक USB C केबल है, इसको चार्ज करने के लिए ये यहाँ से चार्ज हो जाता है। इतना सा ये डिवाइस है और ये ऐसे खुलता है और ये लग जाता है आपके फ्लाइट वाले सिस्टम में। तो अगर आपको अपने एयरपॉड्स को यूज़ करना है फ्लाइट में मूवी देखते हुए, क्योंकि वो ईयरफोन्स के बार अच्छे नहीं होते हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो और बड़े आराम से ये काम करता है। और छोटा सा डिवाइस है, काफ़ी पोर्टेबल भी है, तो मैं इसको यूज़ करता हूँ कभी-कभी अगर travel करते टाइम पे ज़रूरत पड़ जाती है तो। और कुछ नहीं है इस तरफ। ये जो है पॉकेट, ये ऑल्दो वैसे तो है एक वाटर बॉटल कैरी करने के लिए भी, बिकॉज यहाँ पे आपको एक ड्रेनेज होल मिल जाता है, बट मैंने इसमें वाटर बॉटल नहीं रखी है। मैंने इसमें क्या रखा है, मैंने इसमें रखा है ये, जो कि है मेरे एप्पल Vision Pro की बैटरी। तो ये बैटरी बड़े आराम से मैंने इसमें रख ली है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अगर चाहिए तो वाटर बॉटल कैरी कर सकते हो, और कुछ नहीं। चलो जी, उसके बाद में क्या है हमारे पास में, उसके बाद में ये आपको दिख रहा है, ये बहुत ज़रूरी है bag को ट्रैक करने के लिए। और ये है हर्मेस का जो एप्पल का एयरटैग था, काफ़ी अच्छा इसका लुक आता है और ये मैंने यहाँ पे अटैच कर रखा है। बट सीक्रेट ये है कि ये इकलौता इस bag में एयरटैग नहीं है, एक और एयरटैग भी है जो कहीं से कोई देख नहीं पाएगा, ढूंढ भी नहीं पाएगा जहाँ तक चांसेस हैं। तो ये क्यों रखा है ना, because जब आप बाहर travel करते हो तो अक्सर चोरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं और वहाँ पे लोग तो यूरोप वगैरह में तो पूरा पूरा bag लेके भैया भाग जाते हैं। तो ये मैंने बाहर लगा के रखा है, जानबूझ के बाहर लगाया है, ताकि जो bag लेके जा रहा है, आजकल सबको पता है एयरटैग के बारे में, वो तुरंत इसको देखेगा और पहली चीज़ वो क्या करेगा, इसको निकाल के हटाएगा और उसको लगेगा कि मैंने एयरटैग निकाल दिया है। बट एक और एयरटैग है इस bag के अंदर जो उसको नहीं पता कहाँ पे है, तो उससे मैं उसको ट्रैक कर सकता हूँ। It's a very smart move. तो बाहर का सारा सामान हो गया है, then हम इसको ओपन करते हैं। ये है इस bag का मेन कंपार्टमेंट, तो ये खुलता है। मेन कंपार्टमेंट में हमारे पास में सबसे पहले है ये मेरे रेबैन वाले मेटा वाले ये सनग्लासेस, काफ़ी अच्छे हैं और ट्रांजिशन लेंसेज वाले हैं, तो धूप में चलाओ तो डार्क हो जाएगा, इंडोर यूज़ करो ट्रांसपेरेंट रहेगा, कैमरा वगैरह है, काफ़ी अच्छे से काम करता है, तो ये मैंने रखे हुए हैं। फिर हमारे पास में भैया ये bag में हैवी वेट चैम्पियन एप्पल का Vision Pro, मैं इसको ऐसे यूज़ करता हूँ क्योंकि इसका जो पूरा वो केस है ना वो और ज़्यादा बहुत बल्कि है और मेरे को लगता है कि इसमें प्रोटेक्शन ठीक ठाक है। मैं कौन सा bag ऐसे फेंक के रखता हूँ, तो आराम से इसके अंदर इतनी कंफर्ट में पैडिंग है कि ये इसमें डैमेज नहीं होगा, तो इसको मैं रखता हूँ अपने एंटरटेनमेंट के लिए ऑन द गो, या कभी अगर फ्लाइट वगैरह में है तो। फिर मेरे पास में इस पॉकेट में, यहाँ पे इसमें दो पॉकेट्स हैं bag में, एक पॉकेट में है ये, और ये है सोनी का वॉकमैन। मेरा इसमें म्यूजिक है बहुत ज़्यादा, मैंने इसमें स्टोर किया हुआ है और बेस्ट क्वालिटी मिलती है। और इसके साथ में जब आप इन ईयरफोन्स को लगाते हो तो आपको म्यूज़िक का बेस्ट मज़ा मिलता है। और मतलब आपको पता है ना, आपको फ़ोन वोन को कई बार ऐसा होता है कि फ़ोन की बैटरी की आपको चिंता हो जाती है, तो आप इसमें गाने सुनो, आपको पता है आप लंबे टाइम तक बड़े आराम से सुन रहे हो और फ़ोन जो है वो आपका अपनी जगह पे परफॉर्म कर रहा है काम। तो गाइस ये देखा आपने इस तरफ। अब जो दूसरी पॉकेट है उसमें मेरे पास कुछ ऐसा आइटम है जो बहुत एक्सक्लूसिव है, और वो एक्सक्लूसिव इसलिए है कि गाइज ये देखो आप क्या है, क्या लिखा है यहाँ पे। <laughs> ये है सैमसंग गैलेक्सी का एक नेक फैन। काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है और ये सैमसंग के फ्लिप फोन की तरह ऐसे फ्लिप भी हो जाता है। छोटा सा पंखा है, आप इसको टेबल टॉप पे रख सकते हो और मतलब you know अच्छी खासी ये हवा फेंक सकता है और गर्दन में टांग के ऐसे अपने मुंह पे सीधी हवा ले सकते हो। और टाइप सी से चार्ज होता है और 3000 एम एच का पावर बैंक भी है, तो इमरजेंसी में एज अ बैकअप कभी थोड़ी बहुत अगर पावर चाहिए हो तो एज अ पावर बैंक भी काम करता है, विच इज़ वेरी गुड. अब अगर देखें हम कि नीचे क्या है, तो नीचे भैया मेरे पास में है ये वाला एक सेक्शन, और ये मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और यही यूज़ कर रहा हूँ। इसके अंदर मिसलेनियस चीज़ें हैं, मतलब एयरपोर्ट पे जब मैं जाता हूँ ना तो बोलते हैं ना bag से सब निकाल दो इलेक्ट्रॉनिक्स, तो मतलब मैं क्या करता हूँ लैपटॉप निकाला, टैबलेट निकाला, वो आपको दिखाऊंगा बाद में, बट ये ट्रे निकालता हूँ, ये सब मेरे bag में रहता है, कोई दिक्कत नहीं है इसकी। और इसको मैं ऐसे खोलता हूँ और ऐसे खोल के ऐसे बिछा के ट्रे में रख देता हूँ। एक बार में स्कैन होता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पे दो सेक्शंस हैं। पहला सेक्शन है ये, इसमें मेरे पास में ये एक एल टाइप केबल है, ब्रेडेड केबल है, U S B C to C, सौ वाट तक की चार्जिंग को सपोर्ट करती है, फर्स्ट क्लास चलती है, कोई दिक्कत नहीं है ये चीज़। ओके जी, एप्पल का Charger है, ये पुराने वाला है, 87 वॉट वाला है ये, तो ये मैंने यूज़ किया हुआ है, ये यूज़ करता हूँ। उसके अलावा मेरे पास में एक सी एम एफ वाला Charger भी मैं रखता हूँ, तो कभी ये कभी ये, मतलब डिपेंडिंग। बैकअप देखो हमेशा होना चाहिए ना, मतलब ऐसा कभी ना हो भाई मेरे पास तो बैकअप का ही बैकअप है कि सोचो ना ईयरफोन्स कितने सारे तो लेके बैठा हूँ अभी मैं, तो मतलब मेरे को पता है, इनफैक्ट एक और ईयरफोन आपको वो भी दिखाऊंगा बाद में। तो ये है एक और Charger. फिर मेरे पास में क्या है, मेरे पास में ये एक और Charger है। Charger क्या, बाय the way ये एक मल्टी प्लग है, तो इसमें नीचे Charger है, यू एस बी सी भी है, दो यू एस बी ए भी है, और ये ऐसे जैसे यू के में गया तो ये यू के वाला, basically you know how it is, E U के लिए ई यू वाला हो गया, यू एस के लिए यू एस वाला हो गया। तो ये मल्टी पिन अडेप्टर काम करता है। पीछे यहाँ पे सारे मल्टी पिन वाले ऑप्शंस हैं, आपको जो भी लगाना हो आप इसमें लगा सकते हो, और यहाँ पे आउटपुट भी है डायरेक्टली। तो ये हो गया एक और Charger. फिर क्या है जी हमारे पास, फिर है ये, और ये है एक डोंगल, बेसिकली लैपटॉप में लगाना हो या टैबलेट में लगाना हो। और यहाँ पे इसके अंदर फिर एक यू एस बी सी यहाँ पे है, एच डी एम आई भी है, वी जी ए भी है, लैन के लिए भी है, और लैन वाला मेरे बहुत काम आता है, आपको बताऊंगा कैसे। इधर एक मेमोरी कार्ड इसके अंदर लगा पड़ा है मेरा, और फिर एक और कार्ड रीडर है एस डी और माइक्रो एस डी दोनों के लिए। हेडफोन लगा सकते हो, तीन फुल साइज यू एस बी भी है, तो मतलब प्रॉपर टेन इन वन ये है अडेप्टर, तो काम आता है। फिर मेरे पास में एक और भी है, इसका अलग यूज़ है, आपको बताऊंगा बाद में। इसके अंदर भी अगेन ये कुछ क्विक बटन्स हैं, यू एस बी सी इस तरफ है और यहाँ पे एच डी एम आई और इधर power, memory card reader, U S B A, headphone वगैरह सब इधर मिल जाता है। एक खराब हो गया दूसरा होना चाहिए। <laughs> उसके बाद में क्या है जी, इसके अंदर मैंने क्या रखा है, इसके अंदर आई थिंक कुछ मैंने केबल रखी होंगी ऐसे ही, पुराना ये पड़ा हुआ है काफ़ी टाइम से, इसको मैंने छेड़ा भी नहीं है। इसके अंदर जी हाँ एक लाइटनिंग केबल पड़ी है, इधर कुछ और एक दो शायद केबल ही पड़ी होंगी, या कुछ आई थिंक माइक्रोफोन का सामान है क्या, नहीं ये तो पुराना Charger है किसी वॉच का, अब ज़रूरत नहीं इसको निकाल दूंगा मैं, बट ये ऐसी पाउच शायद पड़ा था मेरे पास में, मतलब मैंने देखा भी नहीं, अच्छी बात है अब याद आ गया, आई कीप it up. और ये है फिर कैमरा जो मैं अक्सर यूज़ कर लेता हूँ कभी कभार। ये इंस्टा 360 का जो वन इंच वाला कैमरा है ना विद लाइका, तो ये लाइका वाला वो कैमरा है और बहुत अच्छा ये काम करता है वन इंच वाला। तो ये कैमरा है और इस कैमरा की देन मेरे पास में एक एक्स्ट्रा बैटरी भी है, बिकॉज वाई नॉट. इस तरफ क्या है इस bag में, अगर आप दिखाऊं मैं आपको, तो इस तरफ आई हैव गॉट एक यू एस बी सी के साथ में आने वाली ये सैंडिस्क की extreme pro hard disk S S D है ये, और ये है फोर टी बी की। तो तुरंत को डेटा बैकअप करना और ट्रांसफर करना कुछ करना, उसके लिए हार्ड डिस्क होना बहुत ज़रूरी है। फिर मेरे पास में है यहाँ पे दो और एक्स्ट्रा केबल्स, तीन केबल्स इनफैक्ट, आपको बताता हूँ क्या है। एक ये छोटी केबल है सी टू सी, जो कि इसके साथ में काम आती है ड्राइव के साथ, इसको लगाया और तुरंत इंस्टेंटली आप बहुत हाई स्पीड में डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो। एक है मेरे पास में ये केबल जो कि है ईथरनेट के लिए, तो एक तरफ लगेगी मेरे होटल रूम में ईथरनेट वाले पोर्ट में, और मैंने अक्सर टेलीविजन्स को खींच खाँच के वहाँ से केबल निकाल लेता हूँ, मतलब आई डू ऑल द जुगाड़। और इस तरफ लग जाएगी मेरे पास इसमें यहाँ पे ऐसे, और मेरे को मिलता है बाद में सुपर हाई स्पीड इंटरनेट, मतलब वाईफाई वगैरह को टंटा ही नहीं है। तो ये कैरी करना बहुत ज़रूरी है स्पेशली वाइल ट्रैवलिंग। फिर मेरे पास में ये है एप्पल की थंडरबोल्ट वाली केबल भैया, सी टू सी है और ये बहुत महंगी केबल है। और ये अगर मतलब जैसे मैंने अपने एक मैक से दूसरे मैक में डेटा ट्रांसफर किया था एक बार, कुछ पता नहीं तीन चार टीबी का डेटा था और कुछ आधे घंटे में हो गया था ट्रांसफर। तो बहुत super high speed data transfer के लिए ये एक हाई स्पीड केबल है। फिर मेरे पास में इसमें ऊपर एक और चीज़ है जो मैं दिखाना भूल गया आपको, विच इज़ दिस. ये भैया लाइफ लाइन है, इसके बिना कुछ नहीं हो सकता। ये है मेरी गूगल की की जिससे अकाउंट्स में लॉगिन मैं करता हूँ। तो ये ऐसी है और इसमें बटन है एनएफसी और ब्लूटूथ के साथ में आती है, तो मतलब फ़ोन में टैप करके भी हो जाता है और कई बार डिवाइसेस में इंसर्ट करने को बोलता है, लैपटॉप वगैरह में इंसर्ट करना पड़ता है। तो ये है यू एस बी ए और ये एक कन्वर्टर है जिससे ये यू एस बी सी बन जाता है। तो इसको लगाया, इसमें बटन दबाया और मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकता हूँ, अदरवाइज़ कोई नहीं कर सकता। आईडी बताओ, पासवर्ड बताओ, ओटीपी भी आ जाए, सब कुछ आ जाए, इसके बिना नहीं कर सकते। तो this is that thing. Okay, सारा काम हो चुका है, सिर्फ एक पॉकेट बची है गाइज पीछे और फिर एक और है। ये है मेरा लैपटॉप और ये है एप्पल का एम थ्री मैक्स चिप के साथ में आने वाला MacBook Pro 16 इंचेस वाला मॉडल। गाइज ये लैपटॉप जो है ये एक बीस्ट है, मतलब इसमें एक सौ अट्ठाईस जीबी की रैम है, आठ टेराबाइट की एसएसडी लगी है, top of the line model है, अमेजिंग परफॉर्मेंस और मतलब मैं अपने बड़े से बड़े काम को भी इस पे ऑन द गो कर सकता हूँ। तो ये है अमेजिंग मशीन जो हमेशा मेरे साथ होती है। बट मेरे पास में एक और अमेजिंग मशीन है और वो है ये। ये जो है मेरे पास में, ये है सैमसंग की तरफ से आने वाला सैमसंग का टैब एस नाइन अल्ट्रा और मैंने इसमें अपना इसमें कीबोर्ड लगा रखा है और पीछे मेरे पास में यहाँ पे एस पेन भी है। अब क्योंकि इसका साइज इतना बड़ा है, ये मतलब इतना वाइड स्क्रीन लेके आता है, मतलब देखो ऑलमोस्ट एक लैपटॉप जितना आपको पूरा एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो what I am trying is कि अभी क्योंकि ऑन द गो मैं इतना काम नहीं करता हूँ, मैं इतनी एडिटिंग वगैरह नहीं करता हूँ ऑन द गो, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है इस लैपटॉप की। तो आई एम ट्राइंग कि अगर मैं इसमें स्विच कर जाऊँ तो मेरा सारा काम इस पतले से स्लीक डिवाइस में हो जाएगा, जहाँ पे एंटरटेनमेंट का मजा मिल जाएगा और बाकी सारी चीज़ें मैं इस एक डिवाइस में कर पाऊंगा। और इसमें पीछे जो कवर है वो भी ऐसा है कि आप इसको ऐसे लगा दोगे तो एज अ लैपटॉप भी ये काम कर सकता है। तो मैं ट्राई कर रहा हूँ बिकॉज सैमसंग डेक्स के साथ में एकदम आपको लैपटॉप वाला फील मिल जाता है। तो ये है सैमसंग का टैब। और गाइस जो फाइनल चीज़ है ना वो देखो, इस बैग को मैंने पूरा खाली कर दिया है। फाइनल चीज़ है वो है यहाँ पे, ये एक हिडन पॉकेट है पीछे। मैं यूजुअली वाइल ट्रैवलिंग अपना पासपोर्ट इसमें डाल देता हूँ, लेकिन ये जो पॉकेट है इसके अंदर अभी क्या है, अभी मेरे पास में है ये ईयरफोन्स और ये हैं वन प्लस के bullet wireless, I think Z two Z three, जो भी अभी मॉडल आया था ना नया वाला विद ए एन सी, तो मैं कई बार इनको यूज़ करता हूँ, इनका अलग पर्पज़ है। तो this is WhatsInMyBag Bag. गाइस एक छोटा सा चैलेंज लेते हैं, मतलब इतना मैंने अपने bag को कभी नहीं फैलाया है, बट अभी लेट्स सी कि मैं कितने टाइम में अपने सारे सामान को इस bag में तरीके से पैक कर पाता हूं। टाइम स्टार्ट्स now. डन। तो देखा गया था आपने पूरा bag मेरा फैला हुआ था, but still it was not too much of a time जो मेरे को लगा इस bag को पैक करने में। और यूजुअली जब मैं एयरपोर्ट पे सामान निकालता हूँ तो सबसे फास्ट मैं काम करता हूँ भाई, मेरे को मतलब आदत है, खट खट लैपटॉप बाहर, टैबलेट बाहर, बॉक्स बाहर खोल के रख दिया, दैट्स इट. और पैक करने में मतलब सेकेंड्स लगते हैं टू बी ऑनेस्ट। तो ये है मेरे bag का पूरा सामान। आप बताओ आपको वीडियो कैसा लगा और आप इसमें क्या रिकमेंड करना चाहोगे, कुछ इसमें ऐड करना है, कुछ इसमें से निकालना है, what's your you know suggestion मुझे बताना ज़रूर नीचे कमेंट करते हुए। फिलहाल के लिए मैं चलता हूँ, आप भी चलो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और गेस करो कि वो जो एयरटैग है वो कहाँ है। सिलाई खुलवा के अंदर लगा रखा है मैंने, टू बी ऑनेस्ट। <laughs> आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।